you know success की जो इमारत होती है success की जो बिल्डिंग होती है उसका सबसे important और मजबूत pillar होता है confidence अगर आपके confidence का pillar हिला हुआई है डगमगाया हुआ है या फिर कमजोर है तो आपके success की इमारत नहीं बन सकती आपने दुनिया में किसी भी फिल्ड के सक्सेस्फफल इंसानों को देखा होगा वो लोग सारे confidence से भरे होते हैं आत्म विश्वास से leverage होते हैं आखिर ऐसा क्या होता है उनके अंदर जो वो लोग confidence से भरे होते हैं अच्छा उसको छोड़िए, confidence आखिर होता क्या है, confidence का मतलब क्या है, तो वीडियो को अंतक जरूर देखना, I bet मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ, कि आपने confidence related इंटरनेट पर इससे अच्छा वीडियो नहीं देखा होगा, वेलकम बैक दोस्तो, 100 days communication challenge के 22 में दिन में आपका स्वागत है, तो confidence वर्ड आया कहां से, confidence का मतलब क्या होता है, confidence का मतलब होता है, trust, भरोसा, confidence वर्ड जो आया है, वो latin वर्ड से आया है, confidential, confidential का मतलब होता है, trust, firm, believe, और confidential जो आया है, वो आया है, कौन और fights से मिल करके, कौन का मतलब होता है, with, और fights मतलब होता है, trust, या फिर believe, तो confidence की जड़ क्या है, confidence आता कहां से, आपने देखा होगा, किसी एक बंदे में बहुत ज़्यादा confidence होता है, और किसी में low confidence होता है, ऐसा आखिर होता क्यों है, तो confidence आता है self-esteem से, और self-esteem का मतलब क्या होता है, self-esteem का मतलब होता है, कि आप खुद को कितना पसंद करते हो, खुद को कितना like करते हो, इन्हों जब आप खुद को like करोगे, खुद को पसंद करोगे, तो आपका self-esteem high होगा, और जब आपका self-esteem high होगा तो आपका confidence भी high होगा अगर आपका self-esteem low है तो आपका confidence भी low होगा इनो self-esteem और confidence directly proportional होते हैं तो इनसान खुद को पसंद कैसे कर सकता है, खुद को like कैसे करता है मैंने जिसे आपको बताया कि successful इनसान confidence से भरे होते हैं आत्मे इश्वास से love raise होते हैं इसका मतलब उनके अंदर self-esteem बहुत जादे होता है और जब उनके अंदर self-esteem होता है इसका मतलब वो लोग खुद को पसंद करते हैं, खुद को like करते हैं तो वो लोग खुद को like कैसे करते हैं आखिर उनका क्या process है तो successful लोग जितने भी होते हैं, उनके अंदर goal होता है, वो लोग किसी एक goal को पाने के तलब करते हैं, किसी एक goal को पिछा करते हैं, किसी एक manzil होता है, और वो लोग उस manzil के तरफ बढ़ते हैं, तो उस manzil के तरफ बढ़ते हुए, उनके रास्ते में दिक्कते आती है, पर बहें वो डटे रहते हैं तो जब वो लोग डटे रहते हैं और उस रास्ते को पार कर लेते हैं तब को खुशी मेंशुस होता है तो लोग खुशी मेंश message होती है अपने उपर तो वो लोग खुद को पसंद करने लगते हैं कि अरी देखो मैंने इतना hard काम कर लिए इतने मुश्किल काम कर लिए तो इससे उनका self-esteem बढ़ जाता है और जब self-esteem बढ़ता है तो self-confidence बढ़ता है इनों एक सवाल यह आता है कि आपके अंदर confidence आखिर क्यों नहीं है यह फिर हम लोगों के अंदर self-confidence क्यों नहीं है हम लोगों ने जिन्दगी पर आसान काम किये हैं मौझ मस्ती किये है तो हमारे अंदर self-confidence कहां से होगा जब आप आसान रास्ते चूज करते हो और आसान काम करते हो मौझ मस्ती करते हो तो आपके अंदर self-confidence आहीं नहीं सकता self-confidence के लिए मस्त है कि आप challenges को face करो आप failures को face करो setbacks को face करो जब आप hard काम करोगे मुश्किल काम करोगे तब आपको खुद में गर्ब मैसूस होगा खुद में proud वो कहते हैं कि don't build confidence, build evidence, if you build evidence, then self-confidence automatically comes, मतलब confidence को मत बिल्ड करो, confidence के पीशे मत भागो, evidence बिल्ड करो, confidence अपने आप, आपके अंदर आ जाएगा, evidence का मतलब क्या है, जैसे मैंने आपको बताया कि successful लोगों के अंदर confidence बहुत जादे होता है, तो उनलों के पास evidence होता है, उनलों ने दुनिया में बड़े-बड़े चीज़ें उखा रखे होती है, बड़े-बड़े चीज़ें कर रखे होती है, तो उनके पास evidence होता है, कि हाँ मैंने ये किया है, ये भी किया है, अरे ये भी किया है, तो जब ऐसे ऐसे काम करते हैं तो उनके अंदर अपने आप confidence आता है क्योंकि उनलों को पता होता है कि मैंने कितने मुश्किल काम किये कितने कठीनाईयों को सहा है कितने दर्द को सहा है तो जब आप दर्द को सहेंगे कठीनाईयों को सहेंगे मुश्किल लास्ते को पार कर लेंगे तो खुद को पसंद करेंगे तो वो लोग खुद को इतना पसंद करते हैं कि उनके अंदर self-esteem बहुत ज़्यदे high होता है और उनका self-confidence बहुत ज़्यदे high होता है तो आप आपके लिए actionable step क्या-क्या है आप कैसे अपने confidence को धरे-दरे बढ़ा सकते हो इनों सबसे पहले आप हर दिन को एक ऐसी चीज लो जिससे आपको डर लगता है जिसको face करने में आपको कठिनाई आती है difficulty आती है तो आप एक छोटे से step से शुरुआत करो आप अपने डर को थोड़ा सा face करो आज face करो कल थोड़ा सा फिर कल face करो फिर एक दिन बात करो उसके एक दिन बात करो तो ऐसे ऐसे अपने डर को face करते वे अपने मुश्किल को challenges को face करते वे जब आप काम करोगे आगे बढ़ोगे तो आपके अंदर confidence अपने आप build हो जाएगा आप confidence के master बन जाओगे तो शुरुवात एक छोटे से step से करो उसके बाद धीरे धीरे करते जाओ और ये गलती कभी मत करना कि एक ही बार में बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि बहुत सारे बड़े step ले लेते हैं अगर आप बड़ा step ले लोगे तो फिर आप पहली दिन डर जाओगे पहली दिन आपके हालत खराब हो जाएगा तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है आपको एक छोटे से step से शुरुवात करना है तब बड़े step में जाना है तब आगे जाना है तो आज के लिए इतना ही दूस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट्स में जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मेरे 100 days communication journey को सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को उनलों के साथ ज्यादा सदा शेयर करें जिनके अंदर confidence की कमी है और जो अपने confidence को बढ़ाना चाहते है आज के लिए इतना ही वीडियो को लास तक देखने के लिए thank you so much